आपको तो लगता है बस ये सपना, राम राम जपना, करीं समाल अपना बहिमान लोगों, इन सवासों करोर देश सवासों के मिजाज को कभी कम मत्हा किये, उससे तो आपको दर्ना ही पड़े प्रावल गांदी जी किस मुद्दे पर सक्रिय होते हैं और किस मुद्दे पर सक्रिय नहीं होते हैं इस पर मैं कुछ कहना नहीं चाहता हैं क्योंकि उनकी अपनी एक कोई सोच हो सकती है मैं इस बात को यह कहना चाहता हूं कि नोट बंदी एक ऐसा विशे है जिस पे की पूरे प्रदेश और पूरे देश की जनता इस पे समय दिन शील के साथ इसको महसूस कर रही है नोट बंदी से आम जनता को कोई परिशानी निये नवस्ता जब आप नहीं चालू करते हैं तो आपने देखा लाइन में लगे हुए लोग ये तो आप मीडिया नहीं दिखाया था कि लाइन में लगे हुए लोग भी इस नोट बंदी के पक्ष में हैं कारण है ब्रस्टाचार का खत्म होना और एक आपने देखा कि आतंगवाद और रकसलवाद की बिलकुल कमर तोड़ दी है इस नोट बंदी की वज़े से सब्सक्राइब करना करना वो अलग बात है हमारे तो जाती है तो एक ही जो है जिले के अंदर लोग इसे सामिल हो जाते है के आज बाज़ब्पा करकरता को जर्नने की जोर्त नहीं है बाजब्पा जिस आप से काम कर रिह है यक आम जनता काम पुझसा करई पार्टी है पार्टी है पार्टी वाकरेस है और वह आए है नहीं जो मिपिटेंग होJack कि यह पंदरा दिन मैंने पर किया दो महीने की ऐसुईदा है इस से हमको दूरगामी परिणाम बहुत अच्छे मिलना वाले हैं और जब पेसे के फुला हो जाएगा इफरात हो जाएगी जब बेंकु सासानी से पेसा मिलने लगेगा तब इसके जो पोजिटिव एक्ट है वो मुदी जी देश की मजाग कर रहे हैं मुक्यम मंत्री गुजरात के जिद्धीपन और इन्हों किसी की परवाने के रहे इतने कफल्याम होने जब आवजूदी अपने आरोपों के जरी प्रदान मंत्री को घेर पाएंगे ऐसा लगता आपको फिर जी प्रदान मंत्री को घेर पाएंगे राहूल गांदी बिल्कुल घेरेंगे वक्त आने पर बिलकुल घेरेंगे और आज वह घेरेंगे उनकी आवाज जवारी है वह बई मान कह रहे हैं वह पुछ नमस्कार बताएं तो बात कहना चाहूंगा हाँ पहली बात तो आपकी ड सब भी यही बात कर रहे हैं कि मोदी जी को कैसे कह रहेंगे कैसे कह रहेंगे क्या सराथ पार्टी देश से बड़ी हो गई कोई आदमी अच्छा काम कर रहा है तो यह विपक्स वाले गेरने के लिए बैटें असर दूसरी बात में यह कहना चाहूंगा आज राहूल गांदी जी कॉंग्रेस वालों को यह सोजना जी कि राहूल गांदी वो आवाज नहीं उठा पाए कॉलर डिस्कनेक्ट हो गए हैं मैं मुकिश जी आपका रुक करना चाहता हूं दोनों पहलू हमारे सामने हैं लेकिन सबसे बड़ी बात है कि राहूल गांदी इस बात को दावे से कहते हैं कि प्रजान मंत्री जी ने कहा नहीं साल में आपका पैसा आपको मिल जाएगा लेक एटियम पे जुरूर लाइन है मैं इस बात को बैंकों में कर आप जाएगा इनके पास में केवल जनता को बर्गलाने के अलावा कोई बचा नहीं है काम आप आप यह देखिए कि मैंने पहले का कि अपना रिपोर्ट काइड यह खुद ही पड़ रहे हैं इनके नेता करें आज अगर राहूल जी कह रहे हैं कि साट परसेंट जनता अनपड है ऑनलाइन पैमेंट नहीं कर सकती अरे भाइसाव आप भूल गए आपके पिता जी आप बात भी आप कह रहे हैं कि जनता हो नहीं पहली बात की जाली नोटों की खात्मे की बात की गई लेकिन इस नोड़वंदी के दोर में भी एक रुपे में से दो पैसे तीन पैसे जाली नोटों के हैं दूसरा सवाल अगर आतंकवाद की खात्मे की बात की गई तो हालिय जी अभी भी आप देखाऊगा चाहिए नक्सलियों ने बड़ी संख्या में और अपने आपको आत्म समर्पन किया है तो कहिन कहीं कमर तोड़ काम इसमें हुआ है इसमें कोई दोराई नहीं और जहां तक नोटों का लेंदेन मालीजे कमिशन के आधार पे चेंज हुए तो आ यह मैं करना चाहूंगा आप आप देखेंगे दिरे दिरे वेवस्ता है तुलनात्मक द्रिश्टी से अगर बात करें तो काफी इन दस्तुन्राइब करना केवल अब आप देखे कोई विपक्सी पार्टी ना संसद में सुनना चाहती प्रधान मेंत्री जी को ना बहार बार जाब राजीव जी देंगे तो वैसर होगा बागीरजी को सुनते हैं नमस्कार नमस्कार जब बताएं सर मैं कोटा से बोल रहा हूं हां जी यह मुकेश जी करें कि विवस्ता है शुदर री है हां जी मैं इन से पूझना चाहता हूं कि पूरे देश में आज किसान त्राई- असर हुआ है तारे काम दंदे ठकोंगे लोगों के घरीब आद्मी को पैसा नहीं मिल रहा अमीरों के घर्टी जोर्यां बर रही है किस बात की विफलता है जी मैं राजीव जी के पास आऊंगा मुकेश जी से जवाब लूँगा आपकी बात का राजीव जी एक तरफ भाग चालीस जार करोड रुपया मेंसे अगर पांच लाग करोड रुपया बैंक के अंदर आया है अगर दस लाग करोड का गैफसी क्यों होता है तो निश्य जूरूप से कैश क्रंच है इस बात को मानना चाहिए अगर आपके पास क्रंग क्या काओं कि तो भी आप पचास जार कैश निए इसको देने के लिए यह जो सितियारी है लोगों का सब्रका बांग तूटता जा रहा है पचास दिन का आपने वादा कर रहा था पचास दिन कूरे होने वाले उसके बात क्या होगा तो इसलिए चिंता की बात है कि आने वाले समय के इस इस ती सुद्री नहीं है अगर पचास दिन में इस्तिती सुद्र जाती तो आशद हाला अच्छी होते हैं लेकि सर्दी का प्रकों बढ़ता जा रहा है आने वाले समय के इंदर हम चुनाओं के पास जा रहे हैं यूपी के पंजाब चुनाओं आने वाले बज़क पहले शुरू कर दिया गया है और इस बीच में इस्तिते की जो तकलीफ हो रही है मेरे काल से आने वाले है समय जो है बड़े संकत का समय है तुरंत इंजाम करना चाहिए हम चाहते हैं कि गरीब की समस्या का समाधान हो और लोगों के समय की तरक है लेकिन इसमें राजनीती कहां पर किसे इस तर पर हो रही है अजिए राजनीती तो शुरू से हो रही है यह बात थीक है कि अगर सही तरीके से अपनाए गई होती और बैंकों को सही तरीके से उस वक का इसावट कर दी गई होती तो इस्तिति पैदा नहीं होती क्योंकि रिजर्बैंक के अधिकारी जब शामिल हो गए आपके गाल में म जानता को जहां पैसा पहुंच नहीं पहुंचा हो घर में पहुंच गया अब देखी जितना पकड़ा गया पैसा उसे इसपस्ट हो रहा है कि लोग ले गए कमिशन के अंदर तो विवस्ता है तो है नोडबंदी को लेकर लिए तो खिलापत कोई करणिक लिए तैयार नहीं है मैं भी नहीं बानता कि नोडबंदी लेकिन वेवस्ता ही ठीक कर दी तो यह आज इस्तिती जो मुकेसी बार-बार कहना है कि राहूल गांदी का साथ लोग काफी है क्योंकि आज जितने लोगों का दावा किया आदे पहुंचे तो इस दो लगी रहा है कि का कॉंग्रेस भ समझ नहीं पा रहे हैं तो इसलिए जब तक राहूल गांदी लोगों को जोड नहीं पाएंगे इस्तितियों से तो इस सब चीजे होगी सब्सक्राइब नहीं कर पा रहे हैं आपके रिपोर्ट पूरी घलत है आप बता दी कितनी प्रोंग समर्तन मिला है आपको सच बात है वह चालीज जार क्या और ग्राउंड था नहीं समझना चीज़ बात को अच्छा नहीं तो चालीज जार लाज-दो-लाक की बादी जंता का सब्सक्राइब तो राहूल गांदी आ जाये थे आपके आवाज उठाने में कामियाब रहे वो ठीक से बात कर पाए आपके लिए जितने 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 जिए धन्यवाद जुड़ने के लिए ये आवाज है अफदेशा कोदिया सहाब एक तरफ सरकार के तरक है लेकिन इन तरकों का जवाब राहूल गांदी से बहतर जंता ने दिया भी जो हमें लग रहा है जंता का मुद्धा क्या रख पाए हैं राहू जनता के मूड को ये दोनों ही नहीं बाप पा रहे हैं मोदी ये सोच के पूरी तरह से आत्मूग्द हैं कि जनता मेरे साथ है इतनी तकलीफ सैने के बाद भी साथ है और राहूल गांदी ये सोच के खुश है कि इतनी परेशानी इस नोट बंदी के फैसले से हुई है तो ज के मिजाज को ना तो सत्तापक्षबाप पार रहा है जहां तक बात है राएल गांदी के बाषन की उन्होंने जो बाषन में बुद्धे उठाए उनका ज्याधातर जो बाषन रहा हो वो कहीं देट रहा कि क्या-क्या तकलीफ नहीं मिल रहा है क्योंकि जो नरेंद्र मोधी की चपी पिछले दिनों जबसे वो गुजरात के मुख्यमंद्री थे लेकर जो सफर रहा है उनका प्रदानमंत्री बनने तक का उसमें जो उन्होंने अपनी चपी गड़ी है यह यह कहना बिल्कुल दिकाई दे रहा हैं वैसे ही हैं लेकिन इस तरह के दस्ते आवेज और परर पहले आरोप लगते रहे हैं इस्ते पे भी होते रहे हैं तो इन आरोपों क्योंकि इससे बड़े आरोप किसी भी पॉलिटिकल लीडर के खिलाब मिल नी सकते आपको करप्शन के पर्सनल करप्शन के कम से कम तो यदि राहूल गांदी इस मुद्दे को चलिए मुद्दे तो हैं लेकिन सवाल इस बात का है राहूल गांदी बार बार कह रहे हैं कि सूपर रिच लोगों के लिए यग्य किया गया है जिसमें आम जनता की आहूती दी गई ऐसे हालात में क्या ये मुद्धा ठीक तौर पर प्रदान मंत्री जी को खेंड़ने का रास्ता बन चुका है एक ब्रेक आखरी दौर में आपके जवाब के साथ होगी वापसी इुबख साथ नुष्म thoroughf लगाएors लेकर जा चाएं। आरोप इसलिए लगाते हैं कि एक जागरू को इपकस की भूमें निभाने का और अशे पणल परियास कर रहे साथ sodory गानदी ने कभी भी विरोथी राजनिती नहीं किए और खासकर नोड़ बन्दी को लेकर जो आप बात कर रहे हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देश के परधान मंत्री ने अचानक टीवी पे आके बोल दिया कि कल से नोट बंद है तीस तरीक तक ये नोट चलेंगे तो विरोध की राज निती तो सत्ता में जो सरकार है उसके मुख्या कर रहे है आज देश की जनता किस तरह से तडप रही है अपने ही नोट लेने के लिए उनको दरदर भटगना पड़ रहा है आपको तो लगता है बस ये सपना राम राम जपना करें समान अपना बैमान लोगों इन सवासों करोड देश सवासों के विजाज को कभी कम मता किये उससे तो आपको दरना ही पड़े